हेलो इंडिया, वेलकम टू इंडियन एई प्रोडक्शन, मशिन लर्निंग बिगिनर दू प्रोफेशनल हैंड्स अन पाइथन कोर्स इन हिंदी, इस कोर्स में हम पाइथन नमपाई टूटिरियल पार्ट 10 में हम डिस्कस करेंगे स्ट्रिंग ऑपरेशन, स्ट्रिंग और रैंडम मॉडूल में हम नमबराप मेतर का इस्तमाल करके हम डिपरेंट टाइप के रैंडम नमबर जनरेट कर सकते हैं और उसके ओपर हम नमबराप ऑपरेशन परफ़ाम कर सकते हैं तो उसके लिए हमने क्या देखा था रैंडम मॉडूल का इस्तमाल किया था उसी तरह किया था उसी तरह के सामने देखा था मतलब हमारे जो रेंडमन्बर है next time हमें सेम रेंडम नंबर 77 करने इस तरह के भी डेड़ का सकते थे नेक्ट हमने देखा था पर्मूटेशन मतलब आपके पास कोई sequence और उसका आपको नमबरा पर्मृटेशन क्रिएट करने तो उसके अलावा आपको रैंडब मॉडल के डियर सारे function को use करना था उसके लिए हमने आपको description box में उसकी link दी तो चोल अब हम जम करते हैं पार्ट 10 के उपर तो यहाँ पर हम देखते कि या numpy string operation हमें क्यों पढ़ना है जब आप कोई project के उपर काम करें और उस वक्त आपकी बास string type का data है कोई से type का string type का data है और उस strings type के data के उपर आपको कोई operation perform करना है numpy का इस्तमाल करके तब आपको string operation comparison and information method को यूज करना पड़ेगा तो चोलो सबसे पहले हम क्या करते numpy को import करते हैं तो numpy को import करने के लिए हम import keyword का इस्तमाल करते हैं next हम इन अमपाई को import करना है next हम उसको short name देना है तो as keyword का इस्तिमाल करेंगे और उसको हम shortname देंगे np छलो इसको execute करते मतलब numpy को import करते next यहाप हम क्या करते दो string को generate करते यहाप हम लेता हूँ ch name मतलब channel name equals to यहाप हम लेते quotation के अंदर Indian next यहाप हम लेते ai और यहाप हम लेते production next हम क्या करते second string generate करते यहाप हम लेता हूँ just str1 equals to यहाप हम लेता हूँ learning python क्या हम कर रहे है python numpy पढ़े तो चलो यहाप हम लेता हूँ python numpy ठेक हमारे पास दो string है अब इस दो string के उपर मुझे कोई operation परपाम करने मतलब हमारे पास दो string है और दोनों string को मुझे add कर रहा है उसको merge करना है तो उसको मैं किस तरीके से कर सकता हो तो उसके लह में क्या करना बढ़ेंगा np numpy का इस्तेवल करना बढ़ेंगा numpy के पास्सा मॉडूल है numpy के पास है kyaar और kyaar मॉडूल के पास क्या है kyaar model के पास add method है इस method का इस्तेमाल करके हम दो string mund कर सकते हैं मतलब इसको merge कर सकते हैं उसको आप अड्ड कर सकते हो прыंगा एड function को में दो parameter देने बढ़ेंगे होता है तो यहां पर आप देख सोते हो हमें आउटपूट मिला है कि इसमें अरे के फॉर्म में हमें एड फंक्शन ने आउटपूट रिटन किया है जो हमारे दो स्टिंग थी इंडियन यह प्रोडक्शन और लर्निंग पाइथन नम पाई तो यह दोनों स्टिंग आड हो करेंगे np.car उसके बाद हमें कौन सा मेटर का इस्तमाल करना पड़ेंगा लोवर मेटर का तो यहां पर मैं लेता हो लोवर नेक्स्ट हमें लोवर कौन से स्ट्रिंग को करना है तो मुझे ch underscore name को लोवर करना है तो उसको मैंने दे दिया चलो इसको एक्जिवूट करते हो दे लिखेंगे अपर ठीक है उसके बाद हमें अपर कौन से स्ट्रिंग को करना है चलो str1 को अपर करते चलो इसको एक्जिवूर करते तो यहां पर देख सकते हो हमारे स्ट्रिंग का हर एक क्यारेक्टर अपर केस में करनोर्ट हो चुका है इस तरह किसा आप टाइटल का भी इस इस्तिमाल करोंगे उसको भी यूज करना एकदम सिंपल है हम लिखेंगे निप डाट क्यार नेक्स्ट हमें को इसे में अटर का इस्तेमाल करना है सेंटर तो यहां पर हम लेकिन यह जो को स्ट्रिंग कि लेंद कितनी होनी चाहिए तो यहां पर मैं लेता हुँ मैं 60 टोटल ह लेकिन जो हमारा str1 यह सेंटर में आएगा चलो इसको एक्जिवूट करके देखते तो यहाप आप देख सकते हो जो हमारा लर्निंग पाइथन नमपा जो स्ट्रिंग थी टोटल 60 क्यारेटर में सेंटर में आ चुके लेकिन जो हमें वाइट स्पेस मिलिए इसके जगा पर करना चाता हो चोले इसको एक्जिवूर करते यहाप देख सकते हो जो हमारा लर्निंग पाइथन नमपा यह जो स्ट्रिंग किसमें फिल हो चुके है स्टार में फिल हो चुके तो इस तरह किसा आप सेंटर में तरह का इस्तिमाल करूंगे नेक्स्ट हम क्या करते हैं जो हमार करंगे split method को हम देंगे एक parameter मतलब हमें कोई से स्टिंग को split करना है तो यहाँ पर में लेता हूँ ch underscore name इसको मुझे split करना है चलो इसको एक्जिवर करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हूँ जो हमारा sentence था इंडियन एया प्रोडक्शन यह जो single string थी इसको में split कर दिया है three item में list के three item में तो इस तरह के से आप कोई भी string को split कर सकते हो next हम discuss करते split line के बारे में तो चलो सबसे पहले हम यहाँ पर लेते np.car next split line इसके बाद हम क्या करते इस string को में एक parameter देते मतलब एक string देते जिसमें backslash n इस्तमाल किया जैसे कि यहाँ पर मैं लेता हूँ hello hello backslash n next यहाँ पर लेते इंडियन ठीक है इंडियन तो यहाँ पर देख करते हो हमारे देखते आउट पूट क्या मिलता है तो यहाँ पर देख करते हो हमारे दोनों वर्ड हेलो एंडियन जो दोनों backslash n से joint है तो उस जगह से हमारे दोन वर्ड split हो चुके है तो जब आपके string में backslash n हो और उस जगह से आपको string को split करना है तो उस वक्ता आप split lines मेतर का इस्तेमाल करने नेक्स्ट हम डिसकस करते है जॉइन मेतर के बारे में जैसे कि आपके पास कोई string है उस ट्रिंग के हर एक character को आपको particular चाहिए तो उसके लिए हम क्या करेंगे np.car नेक्स्ट हम याप लिखेंगे जॉइन मेतर इसके बाद हमें जॉइन मेतर को दो पैरामेटर देने पड़ेंगे फिर्स्ट पैरामेटर में हमें ऐसे पैरामेटर के जगापे हम क्या करेंगे स्क्वेर ब्रैकेट और यहाप हमें str1 फर्स देने बडिंग str4 और नेक्स्ट हमारे स्टिंग है str5 चलो इसको एक्जिगूट करते हैं और देखते आउटपूट क्या मिलता है तो यहाप आप देख से तो जो हमारे फर्स डिंग थी DMY उसके हरे क्यार्टर जॉइंड होगाई kolon से और हमारे जो दूस्री चिंग ए 13 उसके हरे method replace method यहापको पहला parameter ૫्स्दिंग देना पड़ेगा जिसको आपको replace करना है तो यहाप मिलेता हूँ ch name ठीक है अब फ्स्ट्रिंग में जो जो AI जो AI इस्ट्रिंग है इसके जगाा पर मुझे replace करना है artificial intelligence तो मुझे क्या करना पड़ेंगा यहापे थटर पैरामेटर देना पड़ेंगा artificial intelligence तो मुझे क्या करना है AI के जगा पर artificial intelligence replace करना है चलो इसको execute करते हैं और देखते हैं तो यहापे आप देख सकते हैं हमें new string मिल चुके हैं एक array के form में Indian artificial intelligence production तो AI के जगा पर artificial intelligence यह string हमने यहापे replace कर चुके अब हम discuss करते comparison क्यों पर मतलब आपके पास strings है और उस string को आपको compare करना है जैसे कि आपके पास दो string है और दोनों string को आपको compare करना है कि वो equal है कि नहीं यह वो not equal less है तो इस तरह के operation perform करने तो आप comparison method का इस्तमाल करूंगे तो यहाप हम equal method का इस्त next यहापे हम लिखेंगे equal equal method अब यहापे हमें दो parameter देने परेंगे str4,str5 क्योंकि मुझे दोनों string को equal है कि नहीं चेक करना है चलो इसको execute करते है और देखते है output क्या मिलता है तो यहापे हमें array के form में output मिला है true तो true का मतलब यह होता है कि जो str4 string है और str5 string है दोनों same है इस next हम discuss करते string information मतलब आपके पास कोई string है और उस string में से आपको कोई information ले नहीं है तो उस वक्ता आप string information methods का इसतिमाल कर रहाँगे तो यहापर महल लेताओ count method मतलब हमारे पास एक string है उस string में से कोई particular character कितने time present है यह हमें count करना है तो उस वक्त हम count method का इस्तमाल करेंगे तो यहां पर मैं लेता हूँ np.car next हमें यहां पर लिखना है count अब हमें किस में से क्या count करना है मतलब कौन से string में से हमें क्या count करना है तो हमारे पास है कि ch name इस string में से मुझे count करना है कि एक character कितने time present है तो यहां पर मैं लेता हूँ quotation के अंदर small है मुझे small a check करना है तो यहां पर मैंने लेया small a यहां पर आप कोई word character ले सकते हो चलो इसको execute करते है यहां पर हमें array के form में output मिला है one इसका मतलब यह होता है कि जो हमारे string है उस string में a character one time present है चलो इसको manually refer करते है तो उस string हम लेते है ch underscore name को और इसको execute करते है तो यहां पर आप देख से तो हमारा Indian यह production है उसमें small a single time present है capital a अलग है और small a अलग है ठीक है तो इसलिए हमें value मिले one next हम क्या करते है जो हमारे string में पी present है कि नहीं यह हमें check करना है पर्टिकुलर स्ट्रीम में कोई particular character या word present है की नहीं हमें check करना है मतलब find करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे find method का नहीं है तो यह पर मिलेता हो quotation के अंदर capital AI चलो इसको execute करते है तो यह आप हमें value मिले 7 7 का मतलब क्या होता है कि जो AI character है मतलब जो AI word है वो कौन से index पे present है तो जिस index पे present रहेंगा उसका index हमें array के फॉर में मिलेंगा चलो इसको manually compare करते है तो जो हमारा AI था उसका इंडेक्स है तो हम क्या करेंगी का इस्तिमाल करेंगे वे की को फ्रिश करो तो आपकी new cell क्रे करना है तो उसक्त आप इन मेंतर का स्तेमाल करोंगे निस्ट कि इस्तेमाल करके आपके स्ट्रिण को आपके सेंटर में ले सकते हुए ऑ कारेक्टर से आपके स्ट्रिंग को फिल कर सकते हो возь time देखाँ स्प्लीड स्ट्ली लाइन आपको छेक आड़ चरने तो आपको माई उसे तरह के से comparison, string, comparison के लिए आपको number up method मिलेंगे string information के लिए आपको number up method मिलेंगे इस method को आपको learn करना है तो उसके लिए मैं description box में इस way page की मैं आपको link दे दूँगा तो दोस्तो python numpy tutorial है in Hindi की जो हमारा tutorial था यह tutorial यह हम end up करते इस tutorial में आपको total 10 video मिलेंगे 10 video में हमने numpy के maximum method को cover किया, maximum operator को cover किया और इसको आपको access करना है तो हमारे YouTube channel के उपर आना पड़ेंगा channel का नाम है Indian AI Production इसके home page में जाकर आपको python numpy tutorial in Hindi इस playlist को access करना है और उस playlist में आपको total 10 video मिलेंगे और आपने इस 10 video को refer कर लिया तो मैं आपको guarantee दिदा हूँ कि आप numpy लाबरे के master बन जाओंगे इसके अलाव आपको ज़्यादा पढ़ने के कोई भी ज़रुत ने यह 10 video देखने के बाद आपको machine learning या data science में जब भी आपको numpy का इस्तिमाल करना पड़ेंगा तो आप उस operation को perform करने के लिए easily numpy में तरका इस्तिमाल कर सकोंगे और इसके अलाव भी हमारे एक official site है इसका नाम है indianaiiproduction.com इसके उपर भी जाकर आप जो भी हम आपको पढ़ा रहे हैं तो मैं guarantee देता हूँ कि आप numpy में master बन चुकिया है और इसी तरके से आपको python, matplotlib, sibaon इसके बारे में भी आपको detail में learn करना है तो आपको चानल के playlist में सारे topic के उपर playlist मिल जाएंगी तो उसके उपर जाओ और आप हर एक playlist को access करके पूरे topic को detail में पढ़ो तो चलो दोस्तों मिलेंगे अब next video में तब तक के लिए सिखत सिखाते कुछ implement करते रहो धन्यवाद